नमस्कार किसान साथियों, Krishi Jagran की तरफ से मैं सोनू शर्मा, गांव बीर बांगड़ा, तहसील राजौंद, जिला कैथल, हरियाणा के अंदर। किसान साथियों, ये मेरी गेहूं की फसल है। अभी इसको ढाई महीने के करीब हो गया है और बहुत बढ़िया खड़ी है। किसान साथियों, इसकी लेंथ बहुत ज़्यादा है। हमने अब की बार एक नई तकनीक से गेहूं बोने का काम किया है। सुपर सीडर्स से पहले अपने खेत को अच्छी तरह से तैयार करके फिर अपने सुपर सीडर्स से गेहूं को बो दिया और उसके बाद हमने इसके अंदर 25 से 30 दिन के अंदर पहला पानी लगाया। फिर खरपतवार नाशक दवाई का स्प्रे किया। उसके बाद फिर लगभग 55 से 60 दिन के अंदर हमने दूसरा पानी इसके अंदर लगाया है। तो किसान साथियों, आप सब देख रहे हैं, अभी हम इसमें तीसरा पानी भी कल लगा चुके हैं और जो बहुत बढ़िया एकदम फसल पकने के ऊपर आ रही है। तो किसान साथियों, कहीं कहीं पर बालियां भी निकलने लग गई है क्योंकि मौसम भी खुला हुआ है। तो किसान साथियों, हमने ध्यान रखना होगा कि जैसे हम अपने गेहूं में पानी लगाते हैं तो मौसम का बहुत रोल होता है। मौसम की सही जानकारी लेकर उसी हिसाब से हमें पानी लगाना है। अगर मौसम ख़राब है, धुंध है, कोहरा है तो हमें पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऊपर से ही पानी बहुत बरसता है। तो किसान साथियों, अब मौसम खुल गया है और आराम से हम पानी लगा सकते हैं। जैसा हमने कल पानी लगाया है और आज धूप निकली हुई है तो इससे पौधा पानी भी जल्दी पिएगा और मौसम की वजह से उसका जो फल है वो भी बहुत अच्छे तरीके से निकलेगा। जैसे अब ये गेहूं की बालियां धीरे धीरे निकलने लग रही है, जैसे जैसे मौसम साफ होगा वैसे वैसे ये बालियां और ज़्यादा निकलना शुरू हो जाएगी। और रही बात साथियों, हमने इसके अंदर जब पहला पानी लगाया था तो उस समय हमने इसके अंदर कुछ जैविक प्रोडक्ट डाले थे जो फूट के अंदर बहुत काम करते हैं। किसान साथियों, हमें कोई भी जैविक प्रोडक्ट, पेस्टिसाइड दवाई खरीदें तो वो एक ओरिजिनल कंपनी की ही खरीदें। जो अच्छे वास्तव में बढ़िया कंपनी है, हमें उस कंपनी की ही दवाई लेनी है ताकि हमें रिजल्ट बेहतर मिल सके। तो किसान साथियों, <clears throat> मेरा ये अनुभव कहता है कि हम जब भी अपनी फसल को बोते हैं, निलाई गुडाई करते हैं तो बढ़िया तरीके से खेत को समतल करके फिर हमने करना है। और किसान साथियों, अभी इसमें पकने में करीब करीब एक महीना के करीब और वक्त लगेगा, लेकिन तब एक महीने में तो और ज़्यादा बढ़ोतरी होगी।
आप देख रहे हैं इसमें कई जगह को तो ये बालियाँ भी निकल चुकी है। तो हमें अब इसमें एक अगर एन पी के का स्प्रे कर देते हैं तो इसकी जो बालियाँ हैं वो सब एक साथ निकलेंगी खेत में और उसकी जो लेंथ है वो भी बहुत बड़ी होंगी। तो किसान साथियों, आप देख रहे हैं जैसा मैंने आपको बताया, तो धन्यवाद।